नमस्कार बच्चों, तो देखिए यहाँ पर हम लोग सैम्पल पेपर डिस्कस करेंगे जो SOF olympiad का है। और यहाँ पर सबसे पहले आपको दिखा देते हैं कि सिलेबस क्या रहता है इसका और किस तरीके का पैटर्न रहता है। तो पैटर्न में आप देख सकते हैं, सबसे पहली चीज़ तो ये है कि नंबर ऑफ क्वेश्चंस जो आपको टोटल मिलने वाले हैं वो कितने हैं। तो number of question logical reasoning के 10 मिलेंगे, साइंस के 35 क्वेश्चंस होंगे और अचीवर सेक्शन के 5 होंगे। अचीवर सेक्शन के जो क्वेश्चंस हैं वो 3 मार्क्स का एक क्वेश्चन है। इसी तरीके से जो साइंस के 35 क्वेश्चन है वो 1 मार्क ईच है और इसी तरीके से लॉजिकल रीजनिंग का भी 1 मार्क ईच है। तो टोटल जो मार्क्स है 50 मार्क्स है पर, और टाइम जो दिया गया है वो 1 आवर का है। ठीक है, अब इसके बाद थोड़ा सा सिलेबस देख लेते हैं। सिलेबस की पूरी प्लेलिस्ट हम लोग ने बनाई हुई है, आप लोग प्लेलिस्ट में जाके देख सकते हैं चीज़ों को। लेकिन फिलहाल यहाँ पर देख लेते हैं क्या क्या है। तो verbal and non verbal reasoning है। उसके साथ ही साथ देखिए क्लास 8 का जो भी सिलेबस है वो आपको दिया गया, जैसे क्रॉप प्रोडक्शन मैनेजमेंट हो गया, माइक्रो ऑर्गेनिज्म हो गया, सिंथेटिक फाइबर एंड प्लास्टिक्स हो गया, मेटल्स एंड नॉन मेटल्स हो गया। तो देखिए सारे के सारे वही चैप्टर्स हैं जो क्लास 8 की NCERT में दिए हुए हैं, पुरानी NCERT में, क्योंकि नई NCERT में कुछ चैप्टर हट गए हैं तो उनको भी यहाँ पर इंक्लूड किया गया और वो सब हम लोग ने प्लेलिस्ट में बनाई है उसकी एमसीक्यू, आप लोग उसको देख लीजिएगा। HOTS हॉट्स जो है वो भी आपको इन्हीं चैप्टर में से ही मिल जाएगा, तो कहीं ना कहीं अच्छी प्रिपरेशन आपकी उससे हो सकती है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं, देखते हैं फर्स्ट क्वेश्चन में क्या कहा गया है सैम्पल पेपर में। तो देखिए फर्स्ट क्वेश्चन में कहा गया है, ये लॉजिकल रीजनिंग का क्वेश्चन है। 3 positions of dice are shown below. तो देखिए 3 पोजीशन डाइस की आपको दिखाई गई है और आपसे क्या कहा गया है, what is the number opposite to 1। 1 के जो नंबर अपोजिट है वो आपको बताना है कौन सा होगा। तो सबसे पहले इस चीज को समझिए कि यहाँ पर 1 यहाँ पर है और किसी में नहीं है, और 4 अगर आप देखें 4 और 5, देखिए 4 यहाँ पर भी है, 4 यहाँ पर भी है, 5 यहाँ पर भी है, 5 यहाँ पर भी है। अब यहाँ 1 दिख रहा है और यहाँ पर अपोजिट में क्या दिख रहा है, 6 दिख रहा है। इसका मतलब सीधे सीधे अगर आप देखें तो आंसर क्या हो जाएगा इसका, 6 हो जाएगा। देखिए इसको करने का बहुत आसान तरीका है, जैसे कोई भी दो नंबर अगर सेम है डाइस में तो तीसरा नंबर जो होता है और यहाँ पर जो तीसरा नंबर होगा दोनों आपस में एक दूसरे के अपोजिट होंगे। ठीक है, तो इस तरीके से आप इसको कर सकते हैं। तो इसका यहाँ पर कोई काम नहीं था। क्वेश्चन नंबर सेकंड पे आते हैं। सेकंड में देखिए कहा गया है select the correct water image. Water image का मतलब होता है, देखिए एक मिरर इमेज होती है। मिरर इमेज का मतलब होता है जब आप मिरर में देखेंगे तो कैसी चीज दिखाई पड़ेगी, और वाटर का मतलब होता है जब आप वाटर में देखेंगे तब वो कैसी चीज दिखाई पड़ेगी। ठीक है, तो वाटर कैसे है, जैसे मान लीजिए यहाँ पर वाटर रख दिया जाए, इस तरीके से वाटर रख दिया जाएगा तो क्या होगा, ये जो दिखाई पड़ रहा है आपको ये पलट जाएगा और नीचे आ जाएगा। तो देखिए यहाँ पर नीचे आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है, दोनों एक ही जैसा है। ये नीचे आ जाएगा इधर की ओर, तो देखिए यहाँ पर भी आ रहा है, यहाँ पर भी आ रहा है। इसके बाद जो ए आपको दिया गया है तो ए किधर पहुंच जाएगा, ऊपर पहुंच जाएगा, लेकिन ए ऐसा नहीं रह जाएगा, ए अब पलट जाएगा। तो आपको ये जो दिया गया है यही सही ऑप्शन है, ए देखिए पलट रहा है। और इसी तरीके से जे यहाँ पर जो दिया गया है ये भी क्या हो जाएगा, पलट जाएगा। तो जे देखिए यहाँ पर इस तरीके से पलट रहा है। ठीक है, और यहाँ पर भी पलट रहा है, तो जे तो दोनों में सेम है, लेकिन ए में ही डिफरेंस था, तो बी ऑप्शन जो है वही इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। बाकी जो दो ऑप्शन है वो सही नहीं है, तो उसको बताने से भी कोई फायदा नहीं है। नेक्स्ट पे आते हैं, थर्ड क्वेश्चन को देखते हैं। थर्ड क्वेश्चन में क्या कहा गया है।
अब देखिए थर्ड क्वेश्चन जो है ये वेन डायग्राम से रिलेटेड क्वेश्चन है। इसमें कहा गया in the given Venn diagram, तो देखिए आपको एक वेन डायग्राम दिया है, find the region representing person who are educated and employed but not confirmed in job. तो मतलब एजुकेटेड भी हो, एम्प्लॉयड भी हो, लेकिन जॉब में कंफर्म ना हो। अब देखिए एजुकेटेड किससे रिप्रेजेंट किया गया, सर्कल से, एम्प्लॉयड किससे रिप्रेजेंट किया गया, राइट वाले सर्कल से, और कंफर्म जो है उनको किससे रिप्रेजेंट किया गया, ट्राइंगल से। तो मतलब ट्राइंगल में नहीं आने चाहिए, लेकिन इन दोनों में आने चाहिए सर्कल्स में। तो ऐसा कौन दिखाई पड़ रहा है, तो ऐसा आप देख सकते हैं ये जो, जो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ रहा होगा ये वाला सर्कल तो इसमें होने चाहिए क्योंकि ये एजुकेटेड है, इस वाले सर्कल में भी होने चाहिए, इसका मतलब ये एम्प्लॉयड है, मतलब इन दोनों का इंटरसेक्शन देखा जाए तो ये पूरा आ जाएगा, ठीक है। अब लेकिन पूरे को हम लोग नहीं ले सकते क्योंकि पूरे में देख सकते हैं आप लोग ट्राइंगल भी आ रहा है, तो ट्राइंगल को हटाया जाए तो मतलब डी पोर्शन को हटा दिया जाए तो बचेगा कौन सा पोर्शन, बी पोर्शन। तो बी पोर्शन जो है वो हमारा सही आंसर है, तो इसका बी पोर्शन सही आंसर होगा। अब देखिए बी पे आप टिक ना कर दीजिएगा, नहीं तो गड़बड़ हो जाएगा। यहाँ पर बी पोर्शन जो है वो सी ऑप्शन में दिया गया है, तो सी ऑप्शन इज करेक्ट. तो ऑप्शन को सही से पढ़ के ही टिक करिएगा, ऐसे मत टिक करिएगा, ठीक है। नेक्स्ट पे आते हैं क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्वेश्चन को देख। तो देखिए क्वेश्चन में क्या कहा गया है, साइंस से रिलेटेड क्वेश्चन अब देखेंगे आप लोग। Bees which are not carrying honey, तो देखिए ऐसी मधुमक्खियां हैं जिनके पास अभी हनी नहीं है, ठीक है, वो किस फ्रीक्वेंसी से अपने विंग्स को फ्लैप करती हैं, तो 440 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से वो अपने विंग्स को क्या करती हैं, फ्लैप करती हैं। लेकिन ऐसी जो मतलब हनी बीज हैं जिनके पास हनी है, वो जब अपने विंग्स को फ्लैप करती हैं तो 300 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से फ्लैप करती हैं, ठीक है। क्योंकि देखिए हनी है तो इसका मतलब वो भारी हो जाएगी तो कहीं ना कहीं ताकत कम रह जाएगी, तो 300 हर्ट्ज की फ्रीक्वेंसी से ही वो फ्लैप कर पाएगी अपने विंग्स को, मतलब फड़फड़ा पाएगी। The sounds made by bees which are not carrying honey has, अब देखिए जिनके पास हनी नहीं है वो कैसी साउंड प्रोड्यूस कर रहे हैं, ये आपको यहाँ पर बताना है इस क्वेश्चन में। तो देखिए जो अगर आप देखेंगे तो फ्रीक्वेंसी की बात अगर करी जाए तो जिनके पास हनी नहीं है तो उनकी फ्रीक्वेंसी क्या है, ज्यादा है, कितनी है, 440 है, और जिनके पास हनी है उनकी फ्रीक्वेंसी क्या है, कम है। अब जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी, हमने आपको एक बार बताया है एमसीक्यू में कि जितनी ज्यादा फ्रीक्वेंसी होगी पिच भी उतनी ही ज्यादा होती है, तो यहाँ पर higher pitch will be the correct answer. Lower pitch किसका होता, लोअर पिच उसका होता जिसके पास हनी होती, ठीक है। तो ऐसी ये कह सकते हैं ऐसी हनी बीज जिनके पास हनी है, जब वो अपने विंग्स को फ्लैप कर रहे हैं तो जो फ्रीक्वेंसी प्रोड्यूस हो रही है वो कम है, जिसकी वजह से पिच कम होगी। लाउडनेस किस पे डिपेंड करती है, आपको बताया है एम्पलीट्यूड पे डिपेंड करती है, और एम्पलीट्यूड ज्यादा होता है तो लाउडनेस ज्यादा होती है, एम्पलीट्यूड कम होता है तो लाउडनेस भी कम होती है। क्वेश्चन नंबर फिफ्थ पे आते हैं। फिफ्थ क्वेश्चन देखिए क्या कह रहा है, द प्रेशर ऑफ वाटर. तो देखिए प्रेशर से रिलेटेड क्वेश्चन आ रहा है, प्रेशर चैप्टर से है, ठीक है। प्रेशर चैप्टर के भी एमसीक्यूज हम लोग ने बनाए हुए हैं, प्लेलिस्ट में रखे हैं, आप लोग देख लीजिएगा।
इसमें देखिए क्या कहा गया, pressure of the water near the bottom of wall forming a dam does not depend on. तो किस पे डिपेंड नहीं करता है? तो डेप्थ ऑफ वाटर पे बिल्कुल डिपेंड करता है। तो देखिए ऐसे समझ लीजिए, जैसे मान लीजिए ये आपका एक रिजर्वॉयर टाइप का हो गया और ऐसे करके पानी भरा हुआ है, ठीक है। तो यहाँ पर पूछा गया है लोअर मोस्ट पॉइंट पे जो प्रेशर लग रहा होगा पानी की वजह से वो किस पे किस पे डिपेंड करेगा। तो आपको ऐसे ही बता देते हैं किस पे किस पे डिपेंड करेगा। तो देखिए जितनी हाइट का पानी है, हाइट जितनी ज्यादा होगी प्रेशर भी उतना ही ज्यादा होगा, तो हाइट पे तो डिपेंड करेगा। Cross section area of reservoir, तो क्या रिजर्वायर के क्रॉस सेक्शन पे डिपेंड करता है? तो इस पे डिपेंड नहीं करेगा, तो यहाँ पर ये गलत है, ठीक है। तो क्रॉस सेक्शन पे तो नहीं डिपेंड करेगा, तो यही ऑप्शन इसका क्या हो जाएगा, सही हो जाएगा। क्रॉस सेक्शन नहीं डिपेंड करता है। और किस पे डिपेंड करता है बता देते हैं। तो देखिए इसकी डेंसिटी पे डिपेंड करेगा। वाटर है तो डेंसिटी कुछ और होगी, मान लीजिए इसके अंदर मरकरी होता या पेट्रोल होता उससे उसकी डेंसिटी कुछ और होती। और याद रखिएगा डेंसिटी जितनी ज्यादा होगी प्रेशर भी उतना ही ज्यादा होगा जो लग रहा होगा इस पॉइंट पे, ठीक है। तो इस तरीके से हम लोग इसको समझ सकते हैं। और एक और चीज पे डिपेंड करता है जो एक्सेलरेशन ड्यू टू ग्रेविटी है, लेकिन उसको यहाँ पर हम लोग को नहीं मेंशन करना है, ठीक है। तो यहाँ पर फिफ्थ के बाद सिक्स्थ क्वेश्चन पे आते हैं। सिक्स्थ क्वेश्चन देखते हैं क्या कह रहा है। तो देखिए सिक्स्थ क्वेश्चन में क्या कहा गया, when copper is exposed to moist air. अब देखिए मॉइस्ट एयर का मतलब क्या होता है, पहले इस चीज को समझ लीजिए। मॉइस्ट एयर का मतलब ऐसी एयर होती है जिसमें मॉइस्चर प्रेजेंट है, और मॉइस्चर का मतलब होता है जिसमें वाटर की कुछ ना कुछ क्वांटिटी प्रेजेंट होगी, ठीक है। तो ऐसी एयर जिसमें वाटर भी प्रेजेंट है थोड़े अमाउंट में, ठीक है, मॉइस्चर प्रेजेंट है, उसको क्या कहते हैं, मॉइस्ट एयर कहते हैं। अब पूछा गया है जब कॉपर की रिएक्शन मॉइस्ट एयर से होती है तो क्या फॉर्म होता है, तो कॉपर हाइड्रोक्साइड भी फॉर्म होता है, कॉपर कार्बोनेट भी फॉर्म होता है। तो यहाँ पर क्या ऑप्शन हो जाएगा, सी ऑप्शन हो जाएगा, that is both A and B. Copper carbonate क्यों फॉर्म होता है, क्योंकि एयर है तो एयर में कार्बन डाइऑक्साइड भी होगा, ऑक्सीजन भी होगा, तो रिएक्शन होगी तो कॉपर कार्बोनेट बन जाएगा और कॉपर हाइड्रोक्साइड बन जाएगा। तो यहाँ पर सी ऑप्शन बिल्कुल सही है। सेवेंथ पे आते हैं, सेवेंथ क्वेश्चन को देखते हैं क्या कहा गया है। सेवेंथ क्वेश्चन में कहा गया which of the following on reshuffling gives the term that refers to process of sowing seeds manually by sprinkling them on soil by hand. तो देखिए सिंपल सा क्वेश्चन पूछा गया, इसका मतलब ये है कि जो हम लोग फेंकते हैं, मतलब जैसे मान लीजिए ग्राउंड है यहाँ पर ऐसे, और स्प्रिंकल की गई, मतलब सीड्स को फेंक फेंक के क्या कर दिया गया, स्प्रिंकल किया गया है पूरे ग्राउंड भर में, तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, तो उस प्रोसेस को क्या कहते हैं, सबसे पहले तो ये समझ लीजिए, तो इस प्रोसेस को कहते हैं ब्रॉडकास्टिंग। क्या कहते हैं, broad, B R O A D C A S T I N G, इसको ब्रॉडकास्टिंग कहा जाता है, याद रखिएगा, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अब यहाँ पर देखिए I N I G T I L ऐसे करके दिया, मतलब ये जंबल वर्ड्स का क्वेश्चन था। अब आपको आंसर दिखाते हैं इसमें क्या हो सकता है। तो देखिए यहाँ पर अगर आप देखेंगे तो सी ऑप्शन जो है, ठीक है, ये इसका जंबल वर्ड है, इसको अगर आप सही करेंगे तो क्या बन जाएगा, ब्रॉडकास्टिंग बन जाएगा, ठीक है। तो ब्रॉडकास्टिंग ये बन जाएगा, तो इस तरीके से जो सी ऑप्शन है वो सही हो जाएगा इसका।
एट्थ क्वेश्चन देखिए, इसमें कहा गया which of the following group represent the bacterial disease. अब आपको बताना है कौन सा ऐसा ग्रुप है जो बैक्टीरियल डिजीज को रिप्रेजेंट कर रहा है, उसको देख लेते हैं। तो देखिए पहला ऑप्शन दिया गया है कॉलेरा, ट्यूबरकुलोसिस, मलेरिया, मीजल्स, ठीक है। दूसरे ऑप्शन में क्या कहा गया है, दूसरे ऑप्शन में कहा गया है स्मॉल पॉक्स। तो पहले आपको बताते चलते हैं, कॉलेरा तो बैक्टीरिया से होता है, ट्यूबरकुलोसिस भी बैक्टीरिया से होता है, लेकिन मलेरिया जो है वो प्रोटोजोआ से होता है, तो यह तो ऑप्शन गलत हो जाएगा, ठीक है। स्मॉल पॉक्स अगर देखेंगे तो ये वायरल की डिजीज है, ट्यूबरकुलोसिस बैक्टीरिया से है, मलेरिया फिर प्रोटोजोआ से, और टाइफाइड क्या है, बैक्टीरिया से है, सैल्मोनेला टाइफी बैक्टीरिया से होता है, ठीक है। इसके बाद आते हैं सी ऑप्शन, देखिए क्या कह रहा है। सी ऑप्शन में कहा गया कॉलेरा वो तो ठीक है बैक्टीरिया से होगा, ट्यूबरकुलोसिस भी बैक्टीरिया से होगा, टाइफाइड भी बैक्टीरिया से होगा, लेकिन मीजल जो है बैक्टीरिया से नहीं होता है, तो ये ऑप्शन गलत है। डी ऑप्शन बिल्कुल सही है, कॉलेरा, एंथ्रैक्स, ट्यूबरकुलोसिस, टाइफाइड चारों के चारों जो है वो किससे होते हैं, बैक्टीरिया से होते हैं। अब देखिए अचीवर सेक्शन पे आते हैं, तो अचीवर सेक्शन का जो नौवां क्वेश्चन है उसमें कहा गया है Anuj performed an experiment to compare the strength of different fibres. तो देखिए यहाँ पर उसने फाइबर लिया है, फाइबर मतलब धागा टाइप का है, तो अलग अलग धागे लिए हैं और क्या किया कि एक्सपेरिमेंट किया है। Arrange the threads in increasing of their order of their increasing strength, मतलब इंक्रीजिंग स्ट्रेंथ के हिसाब से उसको अरेंज करना है। अब इंक्रीजिंग का मतलब क्या होता है, सबसे कम से सबसे ज्यादा, मतलब जो सबसे वीक है उसको सबसे पहले रखेंगे और सबसे स्ट्रांग वाले को सबसे बाद में रखेंगे। तो यहाँ पर अगर देखा जाए तो पहले ऑप्शन में कहा गया नाइलॉन, ठीक है। देखिए नाइलॉन जो है वो तो सबसे स्ट्रांग होगा, तो ये तो गलत हो जाएगा। तो नाइलॉन सबसे स्ट्रांग यहाँ पर है और सबसे स्ट्रांग यहाँ पर है, और सबसे वीक क्या होता है, कॉटन होता है। तो यहाँ पर जो डी ऑप्शन है वो सबसे सही है, कॉटन सबसे वीक है, उसके बाद सिल्क है, और सबसे स्ट्रांग कौन है, नाइलॉन है, ठीक है। लास्ट क्वेश्चन है आज का। लास्ट क्वेश्चन देखिए क्या कहा गया, क्वेश्चन नंबर टेंथ है। टेंथ में देखिए कहा गया refer to the given figures of bacteria X Y and Z and read the statements one two three four regarding them. तो देखिए एक्स वाई जेड को रीड करना है जो बैक्टीरिया दिए गए हैं, और फिर चारों स्टेटमेंट्स पढ़ के आपको सही जवाब देना होगा, ठीक है। तो देखते हैं क्या क्वेश्चन है। तो देखिए आप लोग देख सकते हैं तीन तरीके के बैक्टीरिया दिए हैं। पहला एक्स ये इस तरीके का शेप है, दूसरा वाई इस तरीके का शेप है, और जेड आपको इस तरीके का शेप दिखाई पड़ रहा है। तो तीन अलग अलग शेप का बैक्टीरिया आपको दिया गया है। तो पहला दिया गया है ऑप्शन, इसमें कहा गया bacterium X can be causal organism of typhoid. तो क्या ये जो बैक्टीरिया है क्या ये टाइफाइड कॉज करेगा? तो आंसर है नहीं। ये किसका बैक्टीरिया है? तो कॉलेरा का बैक्टीरिया, विब्रियो कॉलरे है ये, ठीक है। नेक्स्ट में आते हैं bacterium Y can cause a disease which disrupt proper exchange of gases. तो ये सही है, जो वाई है, वाई एक इस तरीके का बैक्टीरिया है और ये क्या करेगा, जो एक्सचेंज होती है गैसेस जो एक्सचेंज होती है उसको क्या करेगा, ये इफेक्ट करेगा। जेड में क्या कहा गया, जेड जो है वो लैक्टोज शुगर ऑफ मिल्क को किसमें कन्वर्ट करता है, लैक्टिक एसिड में। तो ये जो बैक्टीरिया है इस बैक्टीरिया का नाम क्या है, तो बैक्टीरिया का नाम बहुत सिंपल सा है, ठीक है, इसका नाम है लैक्टोबैसिलस, ठीक है। आपको सीधे सीधे नहीं दिया गया है क्वेश्चन, थोड़ा सा हिला के दिया गया है, घुमा के दिया गया है, ठीक है। लैक्टोबैसिलस है बैक्टीरिया, आप NCERT में देखेंगे बने भी हुए हैं इस तरीके के बैक्टीरियाज, ठीक है। Bacterium X can cause organism of कॉलरा तो आपको बताया था एक्स जो है वो कॉलरा कॉज करता है, तो ये सही है ऑप्शन। और फिफ्थ में कहा गया है फिफ्थ कुछ नहीं है, तो चार में से कौन सा ऑप्शन गलत हुआ, तो पहला ऑप्शन गलत है, बाकी सब सही है। क्वेश्चन में पूछा क्या गया था, इनकरेक्ट पूछा है, तो इसलिए फर्स्ट ऑप्शन जो है इनकरेक्ट है, बाकी सारे के सारे ऑप्शन क्या है, सही है। तो इस तरीके से क्वेश्चंस थे जो हम लोग ने देखे। और याद रखिएगा ये जो क्वेश्चन है केवल सैंपल पेपर है, जो मेन पेपर आएगा वो जो हम लोग ने एमसीक्यू बनाए हैं उससे भी क्वेश्चंस आएंगे और बहुत जरूरी है कि वो आएंगे ही आएंगे, तो उसको देखना ना भूलिएगा। अभी के लिए फिलहाल नहीं, और बाकी के वीडियोस आप जाके प्लेलिस्ट में देख सकते हैं और अपना रिवीजन अच्छे से कर सकते हैं। तो सभी को good luck, thank you very much, good bye, जय हिंद।